नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो मैं आज फिर से आ गया हूँ आपको एक ऐसी डरावनी घटना के बारे में बताने के लिए जो कि घटी है मेरे ही एक सब्सक्राइबर के साथ, जिनका नाम है रॉबर्ट। सो सबसे पहले तो मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा रॉबर्ट भैया का, जिन्होंने मेरे साथ इस घटना को शेयर किया। और अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा घटा है जो कि काफ़ी ज़्यादा डरावना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डी एम करके बता सकते हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। मेरा नाम मिट्ठू है। मैं पार्टीज़ और फंक्शंस में डी जे का काम करता हूँ। मेरे पास सन दो हज़ार उन्नीस में एक ऐसा ही ऑर्डर आया था, एक शादी में डी जे लगाना था। और हमेशा की तरह मैं शादी से कुछ दिनों पहले ही वहाँ पहुँच गया अपने कुछ लड़कों के साथ जो कि मेरे लिए काम करते थे। मैंने उनको काम समझाया कि कहाँ कहाँ पे स्पीकर्स लगाने हैं और कैसे सिस्टम को फिट करना है। शादी बैंक्वेट हॉल में थी और स्पीकर्स लगाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा था, जिसके कारण रात काफ़ी ज़्यादा हो गई। पूरे दिन तो सब कुछ ठीक था, लेकिन जैसे जैसे रात होने लगी वैसे वैसे थोड़ा माहौल बिगड़ने लगा। मुझे अंदर अंदर से कुछ ऐसी एनर्जी महसूस हो रही थी जो कि वहाँ नहीं होनी चाहिए थी। वो एनर्जी काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव फील करा रही थी मेरे को, और पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा था कि कुछ गलत होने वाला है। लेकिन मैंने इस बात को नज़रअंदाज किया और अपने लड़कों को जल्दी जल्दी काम करने के लिए कहने लगा और ख़ुद भी छोटा मोटा काम करने लगा। तभी अचानक से एक जगह से मेरे ही एक वर्कर की चीखने की आवाज़ आई। मैं काफ़ी ज़्यादा घबरा गया और वहाँ भागते हुए गया। मैंने देखा कि मेरा वर्कर एक जगह पे पुतला बन के खड़ा है और सामने की ओर घूरे जा रहा है। मैं उसके पास गया और मैंने कहा कि क्या हो गया, क्यों चिल्लाया तू इतनी ज़ोर से, हाँ? जिसके जवाब में वो कहा कि भैया मैं मैं यहाँ काम कर रहा था, अचानक से मेरे कानों में कुछ अजीब सी आवाज़ आई, पता नहीं। और ये सुन के मैंने कहा कि हम्म वहम होगा तेरा, काम चोरी बहुत करने लग गया है तू। हम्म शादी है जल्दी, दो दिन में तीन दिन में शादी है, कैसे काम ख़त्म करेगा? ऐसे काम करेगा तो कैसे आगे बढ़ेगा ज़िंदगी में? फटाफट काम कर, ऐसी बहानेबाज़ी नहीं चलेगी मेरे सामने, समझा क्या? और वो बोला कि भैया मैं सच कह रहा हूँ, मेरे को तो कुछ गड़बड़ लग रही है। जब से यहाँ अंधेरा हो रहा है मेरे को अजीब सा कुछ बेचैनी सी लग रही है यहाँ पे। और ये बात थोड़ी सोचने वाली थी क्योंकि ऐसा मुझे भी महसूस हो रहा था, लेकिन मैंने इस बात को नज़रअंदाज किया। लेकिन मेरे ही साथ मेरे वर्कर के साथ भी ऐसा ही होना, ये थोड़ा सोचने वाली बात थी। धीरे धीरे रात और हुई। मैंने सभी वर्कर्स को देखा तो सभी के मुंह लटके हुए थे और मैं जिससे भी पूछता वो यही कहता कि भैया शायद कुछ अजीब सा लग रहा है मुझे, ठीक नहीं लग रहा है यहाँ पे काम करने में, पता नहीं पहली बार ऐसा हो रहा है, माफ़ करना थोड़ा धीरे काम हो रहा है। मैंने उन्हें प्यार से समझाया और कहा कि देखो जल्दी जल्दी काम करो, शादी है कुछ दिनों में, हम अपनी कंपनी का नाम ख़राब नहीं कर सकते, समझे ना। ऐसा चलता रहता है, शायद तुम्हारी तबीयत ख़राब हो गई होगी, तुम्हारी तबीयत में कुछ प्रॉब्लम होगी, मैं तुम्हें भरोसा देता हूँ कि मैं तुम्हें बोनस भी दूंगा, प्लीज़ जल्दी काम करो, अच्छा काम करोगे मैं तुम्हारे लिए हूँ। और मेरे हौसला देने पे वो सारे फिर खुशी खुशी काम करने लगे। लेकिन अचानक से एक वर्कर मेरे पास आया और वो कहा कि sir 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 actually actually और मैंने पूछा कि क्या हो गया है, इतना घबराया हुआ क्यों लग रहा है? और उसने कहा कि सर एक्चुअली हमारा जो एक वर्कर है ना अमन, वो हमें दिख ही नहीं रहा है कहाँ पर है। मैंने काफ़ी जगह देख लिया, मैंने इधर उधर भी देखा, लेकिन कहीं मुझे नज़र नहीं आ रहा, आप कुछ करिए ना। मुझे लगा यहीं कहीं आसपास बाथरूम करने के लिए गया होगा, इतना बड़ा बैंक्वेट हॉल है, कहीं ना कहीं तो काम कर रहा होगा, ऐसे खाली तो बैठा होगा नहीं। मैंने कहा कि आ, दस मिनट वेट कर लो, क्या पता इधर ही कहीं हो, काम कर रहा हो बेचारा, आने दो, अगर नहीं आता फिर मैं हम देखते हैं क्या करना। पंद्रह मिनट बीत गए लेकिन वो नहीं आया। और फिर मैंने कहा कि बॉयज़ सब काम करना छोड़ दो, हमारा एक वर्कर अमन अभी नहीं मिल रहा है, तो प्लीज़ सब उसे जाके ढूंढो। और मैं भी ढूंढता हूँ। और मेरी बात सुन के सब अमन को ढूंढने लगे और मैं भी अमन को ढूंढने लगा। और ढूंढते ढूंढते मैं एक स्टोर रूम के बगल से गुजर रहा था, तभी अचानक से मेरे कानों में एक आवाज़ आई। मैं तुरंत रुका और मैंने स्टोर रूम का दरवाज़ा खोला और जो मैंने देखा वो काफ़ी ज़्यादा अजीब था। मैंने देखा अमन वहाँ पे एक कोने में पड़ा हुआ है। ये देख के मुझे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आया और मैं अंदर गया। मैंने कहा, अमन ये सब क्या है? यहाँ पे काम करने आए हो या आराम करने आए हो? ये कोई आराम करने का वक्त है? हाँ, तुम्हें आराम करने को नहीं मिलता क्या? ऐसे काम के वक्त बीच में आराम करना, वो भी ऐसे छुप के, शर्म नहीं आती है तुमको? अब फटाफट उठ जाओ, दो मिनट में फटाफट काम पे लग जाओ, समझे? लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया और सिर्फ मैं उसके पास गया और, अमन क्या हो गया बेटा तेरे को, तू ऐसे क्यों बिहेव कर रहा है, हाँ कोई प्रॉब्लम है तेरे को? और स्टोर रूम के अंधेरे में मैंने अपने फ़ोन से फ्लैश लाइट मार के उसे देखा तो उसने धीरे धीरे आंखें खोली, लेकिन जो मैंने देखा वो काफ़ी ज़्यादा भयानक था। मैंने देखा कि उसकी आंखों की पुतलियाँ पूरी सफ़ेद थी और वो सिर्फ एक ही चीज़ कर रहा था। मैं डर के दस कदम पीछे हो गया और चिल्लाने की कोशिश करने लगा, लेकिन जैसे मेरे मुंह में आवाज़ थी ही नहीं। मैं वहाँ से भागने की कोशिश कर ही रहा था, लेकिन मेरे पैर जम से गए थे। मेरा शरीर काम करना बंद करने लगा था। तभी अचानक से अमन उठा और बोला कि
क्या हो गया चिंटू, घबरा गया अपने बचपन का नाम सुन के? तेरे बाप का नाम सुरेश, वो भी यही काम करता था, है ना? तेरे दादा का नाम रविंदर, वो खेती बाड़ी किया करता था। क्यों घबरा गया? मुझे कैसे पता है? हाँ? मुझे सब पता है, समझा क्या? हाँ?
उसने जो कुछ भी बताया सब कुछ सही था और ये सब सुन के मैं घबरा गया। मेरे मुंह से आवाज़ नहीं निकल रही थी और बहुत बोलने के बाद मेरी एक ही आवाज़ निकली, कौन है तू? तुम्हें कैसे पता इतना सब? जिसके जवाब में उसने कहा कि
तू डर मत, तू अच्छा इंसान है, तुझे नहीं मारना। हाँ? क्यों काम करता है ये, मेहनत क्यों करता है तू, मुझे बता,
आ, आ, घर चलाने के लिए और और, और अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए।
है ना? है ना? ते तू पढ़ा लिखा है ना, है ना? मैं नहीं थी, मैं मैं नहीं थी। हाँ, मैं मैं नाच गाना करती थी। मेरे माँ बाप ने मेरे को बचपन में पढ़ाया ही नहीं, मैं कभी पढ़ ही नहीं पाई। मेरे को स्कूल जाना था, पढ़ना था, लिखना था, लेकिन लेकिन मैं कभी पढ़ी लिख नहीं पाई। और और मेरा बाप रोज दारू पी के मुझे मारता था और मेरी माँ को भी मारता था, और मेरे से ये सब बर्दाश्त नहीं होता था। मेरी माँ को पता था ये मेरी ज़िंदगी ऐसे अंधेरे में बीत जाएगी, इसलिए उसने मुझे, जब मैं बड़ी हो गई तो मुझे घर से दूर भेज दिया, पैसे देके। मैं यहाँ पढ़ने आई थी, लेकिन एक पढ़ने के साथ साथ मेरे को डांस करने का भी बहुत शौक था। और मेरे को मेरे को एक आदमी मिला, उसने मुझे कहा कि पढ़ाई के साथ साथ तुम एक काम भी करो, और इस बहाने उसने मेरे सारे पैसे छीन लिए, ये कहकर कि वो मुझे नौकरी पे लगाएगा। लेकिन मैं तो पढ़ी लिखी ज़्यादा थी नहीं, कभी ज़्यादा पढ़ने का मौका ही नहीं मिला। धीरे धीरे उसने मुझे अपना असली रंग दिखाना शुरू किया। उसने मुझे पार्टीज में नचाना शुरू कर दिया। मेरी जिंदगी नरक हो गई। और एक दिन नाचते नाचते किसी अमीर बाप की औलाद ने फायरिंग कर दी, मेरे को गोली लग गई। मैं तो वही दम तोड़ दिया। लेकिन मेरे को कभी शांति नहीं मिली। पता है क्यों? क्योंकि किसी को मेरी मौत का पता ही नहीं चला। मेरी लाश को यहाँ मैं लेटी थी ना, मैं यहाँ लेटी थी ना, यहीं पे दफना दिया मेरे को। किसी को किसी को पता नहीं चला, किसी को पता नहीं चला। लेकिन मैं मारेगी सबको, उन सबको मारेगी जिन्होंने मेरी जिंदगी को नरक बनाया। सबको मैं मारूंगी।
और इतना सब सुन के मैं बेहोश हो गया। और सुबह मेरी आँख खुली तो मैंने देखा मेरे सारे वर्कर्स मेरे को घेर के खड़े हैं और कहने लगे, क्या हो गया था सर, आप इतने डरे हुए, हम यहाँ पर आए, आप हमें बेहोश मिले, ऐसा हुआ क्या था? ये तो अच्छा हुआ अमन ने आवाज़ लगा दी हमको सही टाइम पे, लेकिन अमन को अभी भी होश नहीं आया, अमन तो अभी भी बेहोश है, ऐसा क्या हुआ आप दोनों के साथ? मेरे पास कोई जवाब नहीं था और मैंने तुरंत पुलिस को कॉल किया। पुलिस वाले आए और मैंने उनसे कहा कि सर यहाँ डेड बॉडी है, आप इस ज़मीन को खोदिए। और पुलिस वालों ने ऐसा ही किया, उस ज़मीन को खुदवाया और उस ज़मीन के अंदर से एक कंकाल निकला। बाद में पता करने के बाद पता चला कि ये एक लड़की की लाश थी जो कि अब सड़ के कंकाल बन चुकी है, और जिसने इस लड़की को गंदे काम करने को मजबूर किया था उसके खिलाफ एफ I R हुई और अब वो भी जेल में है। लेकिन कभी कभार सुनने में आया है कि वो अब पागलों की तरह हरकतें करता है और लड़कियों की तरह जेल में हंसता चिल्लाता रहता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको कि ये स्टोरी आपको अच्छी लगी होगी, और अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक कर दें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक डरावनी कहानी के साथ या फिर एक सच्ची घटी घटना के साथ। तब तक के लिए बाय।